सो हेलो बच्चों, देखो यार conversion प्रॉब्लम क्यों होता है। देखो अगर तुम मैथ लगाते हो तो मैथ को बहुत बार प्रैक्टिस करते हो, इसलिए तुमको मैथ के फार्मूले याद हो जाते हैं। अगर बताओ मैथ का अगर फार्मूला याद ना हो तो सवाल लगा पाओगे? लोग बोलते हैं मैथ में रटना नहीं पड़ता, फिजिक्स में रटना नहीं पड़ता है, chemistry में बहुत ज्यादा रटना पड़ता है। तो रटने की नौबत तभी आ जाती है जब आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करते हो। अगर तुमको रिएजेंट याद हो, जैसे फार्मूला याद रहता है मैथ में तो क्वेश्चन कर लेते हो, उसी तरीके से रिएजेंट भी तो याद होनी चाहिए। तो तुमको हम जो trick बताने वाले हैं, देखो aldehyde एल्कोहल पर डिपेंड करता है और जो carboxylic acid है वो तुम्हारा aldehyde पर डिपेंड करता है, ठीक है। अब देखो अगर तुमको एल्कोहल से aldehyde में जाना होगा तो देखो क्या कर सकते हो तुम, हम लेते हैं C H three C H two O H, ठीक है, प्राइमरी एल्कोहल लेना है तुमको, वन डिग्री एल्कोहल। अब देखो जब भी तुम वन डिग्री एल्कोहल का अगर ऑक्सीडेशन कराते हो एक स्टेप तो aldehyde मिलेगा, और अगर aldehyde का एक स्टेप तुम ऑक्सीडेशन कराते हो तो carboxylic acid मिलता है। तो अगर यहाँ पर देखो जो तुमको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट याद रखने हैं, याद रखने पड़ेंगे भाई, ठीक है। जैसा मान लो तुम या तो सी आर ओ थ्री ले लो, सेकेंड आप ले सकते हो पी सी सी ले सकते हो, थर्ड तुम याद रखो, थर्ड तुम ये याद रख सकते हो, कॉपर के साथ हीट, ठीक है, इतना। इन तीनों को अगर तुम याद रखते हो तो क्या करना है, इस वन डिग्री को सीधे तुमको aldehyde में कन्वर्ट कर देना है। तो क्वेश्चन क्या हो सकता है, एल्कोहल से तुमको aldehyde बनवा लेगा, तो ये अगर प्रोसेस मालूम रहेगा तभी तो aldehyde बनाओगे, ठीक है। ये समझ लो तुम्हारे फार्मूले हो गए। अब तुमसे पूछ दिया एथेनॉल, देखो इसका नाम क्या है, एथेनॉल है। अब अगर एथेनॉल टू एथेनल पूछ दे, एथेनल, तो क्या कराओगे, ऑक्सीडेशन कराओगे। अगर यहीं पे तुमसे पूछ देता प्रोपेनॉल टू प्रोपेनल, तब ये काम करना पड़ता, प्रोपेनॉल टू प्रोपेनल। आया बात समझ में। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाले हैं तुमको हम, हाँ देखो अगर भाई साहब अगर aldehyde है, ठीक है, और उसके पास अगर अल्फा हाइड्रोजन है, अभी हम कार्बोक्सिलिक की बात बाद में करते हैं। देखो इस aldehyde को ऐसे बना लो सी एच थ्री। अब इस aldehyde के पास मेरे भाई अल्फा हाइड्रोजन है, अल्फा हाइड्रोजन। अब जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन होते हैं वो एल्डोल कंडेंसेशन देते हैं। अब एल्डोल कंडेंसेशन से भी, एल्डोल कंडेंसेशन से भी तुम्हारा conversion में क्वेश्चन पूछ लेता है। अब देखो कैसे, अगर जब भी एल्डोल कंडेंसेशन कराना होता है तो C H three C double one O H, इसी का एक और मॉलिक्यूल तुमको लेना है और रिएक्शन तुमको बेस के साथ कराना होता है। तो इसका जो आप शॉर्टकट बना सकते हो, देखो इस तरीके से तुम शॉर्टकट बना सकते हो। अगर यहां से तुम इसका रिएक्शन अगर करा देते हो डाइल्यूट एन ए ओ एच के साथ, तो ये तुमको देगा एल्डोल प्रोडक्ट। अब एल्डोल प्रोडक्ट देगा तो देखो तुम कैसे दिखाओगे इसको, ऐसे लिखो C double one O H, इधर लिख दो सी एच थ्री, इसी का एक और मॉलिक्यूल लेकर आओ, उसमें लिखो H two C H C double bond O H. देख लो C H three C O H, ये भी वही है C H three C O H, but इस तरीके से हमने लिखा है क्योंकि हमको पानी निकालना है यहाँ से। जब वाटर निकालोगे देखो प्रोडक्ट क्या बन रहा है तुम्हारा, H three C C double bond C H C double bond O H. अब देखो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बन रहा है इसका अगर नाम लिखो तुम तो वन टू थ्री फोर, यानी इसका नाम होगा ब्यूट, टू पर डबल बॉन्ड है तो टू इन वन पे क्या होगा अल। तो जब भी ई के बाद ए आता है तो इस ई को नहीं लिखा जाता है। अब conversion में देखो तुमसे क्या पूछ सकता है, पूछ सकता है यहाँ से तुमको ethanal, sorry ethanol to but two ene one al कैसे बनाओगे, ठीक है। तो भाई साहब उसके लिए तुमको एल्कोहल को पहले aldehyde में कन्वर्ट करना होगा। अब aldehyde में जब तुम कन्वर्ट कर लिए तब तुमको ये पता है कि ऐसे aldehyde, ठीक है, ऐसे aldehyde या तुम ketones भी ले सकते हो जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन हो, वो एल्डोल कंडेंसेशन देते हैं। अब ये बात तुमको लग रहा होगा कि रटना पड़ेगा, तो रटना पड़ेगा भाई, अगर एग्जाम में अगर आपको नंबर लाने तो रटना पड़ेगा, नहीं तो इस तरीके से समझ लो प्रैक्टिस है तुम्हारा क्वेश्चन का, अगर प्रैक्टिस करोगे तो इस तरीके से करने आने लगेगा। मैथ में भी तो वही काम करते हो, फार्मूले पे क्या करते हो, क्वेश्चन लगाते हो लगाते हो लगाते हो, प्रैक्टिस हो जाता है। फार्मूले ना याद हो तो मैथ के क्वेश्चन लगा सकते हो, एक बार जरूर सोचना, ठीक है। तो एक तो मान लो यहां से हो गया हमारा, एक और हो सकता है भाई, देखो aldehyde ही तुमसे बनवा सकता है, aldehyde बनवा सकता है एल्कीन देकर। तो मान लो अगर तुमको एल्कीन दे दिया, देखो अब इस एल्कीन से तुमको aldehyde में जाना है, तो इसके लिए याद करो ओजोनोलिसिस, ओजोनोलिसिस। तो ओजोनोलिसिस में क्या करते हो, ओ थ्री रहता है, जिंक डस्ट विथ वाटर। अब ओजोनोलिसिस कराने का तरीका क्या है मेरे भाई, इसमें देखो, देखो बच्चों, इस पहले इसका पेट फाड़ दो, पेट फाड़ो इस तरीके से एच टू सी और यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ लगा दो, इधर भी C double bond O H two लगा दो। यानी तुम देख रहे हो तुम्हारे पास दो mole H C double bond O H, क्या बन गया, मेथेनल बना, यानी फॉर्मेल्डिहाइड बोला जाता है इसको, फॉर्मेल्डिहाइड। एल्कोहल से aldehyde बनवा सकता है, एल्कीन से बनवा सकता है, ठीक है। तो एल्कीन से जब भी बनवाएगा तो तुमको क्या कराना पड़ेगा, ओजोनोलिसिस कराना पड़ेगा। आया इतना बात समझ में? अगर यहां पर अगर कार्बन, अगर मान लो अगर कार्बन की संख्या एक बढ़ा दिया तो फिर यही ओजोनोलिसिस तुम्हारा कुछ ऐसे चलेगा। अभी तो इसमें तुमको फॉर्मेल्डिहाइड मिला, देखो अगर ऐसे रहता C H three C double bond C, ठीक है। अब अगर इसका तुम जब ओजोनोलिसिस कराते तो सेम काम वही करना, सेम काम करो, इस तरीके से बॉन्ड को फाड़ दो, यहाँ पे double bond O double bond O लगा दो। तो यहाँ पे देखो जो प्रोडक्ट बनेगा C H three C double bond O, इधर एक एच, इधर भी बन जाएगा H C double bond O H. तो इस तरीके से एल्कीन से तुम क्या बना सकते हो, aldehyde का फॉर्मेशन कर सकते हो, ठीक है। अब अगर यहां से देखो ये तो एल्कीन हो गया, अगर एल्केन दे देता, क्या देता, एल्केन। अब एल्केन से अगर तुमको इसका अगर मान लो फॉर्मेशन करना रहता aldehyde का, तो हमको एल्केन से हमको कहाँ आना पड़ता, एल्कीन पे आना पड़ता। तो ध्यान दो उसको तुम कैसे कर सकते हो। देखो बात समझ में आ रहा है, अगर सिंसियर हो तो पेन और पेपर उठा लो भाई, लिखते रहो, ठीक है। अब देखो एल्केन है तो हमने लिया C H three C H two C H three. अब इसका तुमको बना लो, पहले हेलो एल्केन बना लो इसका, ठीक है। तो इसका तुम जब रिएक्शन कराओगे C L two with H nu, तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है, हाइड्रोजन को भगा दो, क्लोरीन को लगा दो। तो मान लो ये प्रोडक्ट हमने बना लिया C H three C H two C H two C L, ठीक है, हमको यही चाहिए। अब यहाँ पर देखो इस वाले को, ये तो तुम्हारा अल्फा कार्बन होता है और ये तुम्हारा बीटा होता है। अब इसका तुम एलिमिनेशन करा लो, एलिमिनेशन जब कराओगे तो एक्वस नहीं एल्कोहलिक। अब एल्कोहलिक के ओ एच के साथ जब भी रिएक्शन होता है इसका ना, तो एलिमिनेशन हो जाता है। देख लो, अगर इसका तुम एल्कोहलिक के साथ कराए तो होगा एलिमिनेशन, अगर इसका एक्वस के साथ कराओगे तो होगा सब्स्टिट्यूशन, एक्वस के ओ एच के साथ, ठीक है। अब हमारे पास देखो दो मेथड हो गए एल्डिहाइड को बनाने का। अगर यहाँ से तुम इसका एलिमिनेशन कराओगे तो यहाँ का हाइड्रोजन और यहाँ का क्लोरीन निकाल दो, बीच में लगा दो डबल बॉन्ड, तो बनेगा C H three C H double bond C H two, ये बन गया। अब अगर यहाँ से तुमको एल्डिहाइड बनाना हो तो फिर, फिर वही काम कराओगे, ओजोनोलिसिस, ओ थ्री के साथ जिंक डस्ट विथ वाटर। करना क्या है भाई, मेरे बॉन्ड को फाड़ दो, ओ लगा दो, ओ लगा दो, ठीक है, बन जाएगा एस्टल्डिहाइड एंड फॉर्मल्डिहाइड। अगर एक्वस के साथ जब तुम कराते हो तो सी एल, ए सी एल निकलेगा, ओ एच लग जाएगा यहाँ पे, तो बनेगा C H three C H two C H two O H लग जाएगा। अब वन डिग्री बन गया, प्रोपेनॉल बन गया। अब प्रोपेनॉल का सीधा अगर तुमको एल्डिहाइड बनाना हो, यहाँ पे जाना हो, तो इसका ऑक्सीडेशन कराना पड़ेगा। क्या कराना पड़ेगा? ऑक्सीडेशन। जब ऑक्सीडेशन कराना है तो इसमें से कोई रिएजेंट ले लो, तुमको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तो दो कार्बन का बना था, यहाँ पे तीन कार्बन का एल्डिहाइड बन जाएगा। तो अभी तक हम लोगों ने एल्कोहल से देख लिया, एल्केन से भी तुम चल के आ सकते हो, ठीक है। हेलो एल्केन अगर दिया हो तो यहाँ से भी देख सकते हो। तो सारे प्रोसेस को तुमको जिस तरीके से बता रहे हैं, अगर इस तरीके से अगर अप्लाई करोगे तो देखो बहुत ज़्यादा ये नहीं कि ये कर देंगे वो कर देंगे, लेकिन तुम्हारा बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं carboxylic acid से। हाँ, मान लो हम तो कुछ बता रहे हैं, इस तरीके से तुम एक बार देखो, ठीक है, पी वाई क्यू क्वेश्चन को देखो और पैटर्न पकड़ लो, ठीक है, और इस तरीके से तुम करने लगोगे।
तो चलो अब हम बात कर लेते हैं कुछ carboxylic acid से रिलेटेड। तो देखो ये जितने भी रिएक्शन हम तुमको बता रहे हैं, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है aldehyde और कार्बोक्सिलिक से रिलेटेड। तो अब इसका अगर एक स्टेप तुम अगेन क्या करा दो, ऑक्सीडेशन इन्हीं के साथ कराना है, क्योंकि माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। अब माइल्ड वाले aldehyde को कन्वर्ट करते हैं carboxylic acid में। तो अब इस वाले को क्या करेगा, C H three C double one O O H carboxylic acid बना दिया। सपोज हमने क्या ले लिया था, पीसीसी लिया था, ठीक है। अब इसका क्या करा दो तुम, देखो जब भी carboxylic acid को तुम अमोनिया के साथ अगर हीट करते हो तो अमाइड बन जाएगा। अब इस बात को तो याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर एन एच थ्री के साथ तुमने अगर किया हीट, ठीक है, तो बनेगा अमाइड। तो अमाइड बना लो C H three C double one O N H two. देखो acid base, acid base reaction salt बनता है, जिसको हीट कर देते हैं तो ये बन जाता है, ठीक है। अब यहां से मान लो तुमको अमाइन बनाना हो, देखो कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है, या तो एल्कोहल से सीधा क्या पूछे, अमाइन पूछे, बता रहे हैं तुमको। देखो पहले यहां से अगर अमाइन बनाना हो तो इसका एक रिएक्शन होता है H B D, Hofmann bromamide degradation reaction, जिसको B R two with base के साथ कराते हैं। और इस रिएक्शन की खूबसूरती बोलो या डिमेरिट बोलो, इसमें कार्बन की संख्या कम हो जाती है। तो जब भी इसमें तुमको, ठीक है, पूछेगा अगर इससे रिलेटेड रिएक्शन, तो फाइनल जो प्रोडक्ट आएगा उसमें कार्बन की संख्या कम रहेगी। देख लो इसमें दो कार्बन है और यहाँ पे केवल एक कार्बन आया है। अगर तुमसे एक क्वेश्चन पूछ देता एथेनॉल, एथेनॉल टू दिस, ठीक है, मेथनअमीन, इसका नाम है मेथन, मेथेन वन अमाइन या मेथनामाइन, मेथनामाइन, ठीक है। तो अगर मेथेन वन अमाइन बनाना होता तो भाई पूरा एक काम करना पड़ता। देख रहे हो किस तरीके से कनेक्टेड हो रहा है, ठीक है। तो देख लो बहुत बढ़िया, ग्रेट। अगर यहीं से तुमको एस्टर बनाना होता, एस्टर, तो एस्टर बनाने के लिए आपको इसका रिएक्शन एल्कोहल से कराना पड़ेगा, ठीक है। अब एल्कोहल से कराओगे तो देखो हम लिख देते हैं यहाँ पे आर ओ एच, इस तरीके से है। अब यहाँ से तुम ना इस तरीके से वाटर निकाल दो, यहाँ से वाटर निकाल दो और इस ओ को इसके साथ जोड़ दो, तो इधर बन जाएगा C H three C double one O R बन जाएगा। अगर इसी से एनहाइड्राइड बनाना हो, एनहाइड्राइड, ठीक है, तो एनहाइड्राइड बनाने के लिए तुमको देखो बेसिकली करना क्या होगा, C H three C double one O O H हो गया, इस तरीके से अगेन लिखो C double one O O H C H three, ठीक है। तो एनहाइड्राइड बनाने के लिए अगेन तुमको वाटर यहाँ से निकाल देना है और बनेगा सी डबल वन ओ, इधर तो तुम्हारा सी एच थ्री और कंडीशन P2O5 के साथ आपको क्या करना है, हीट करना है। तो अभी भी तुम्हारे पास टाइम है, तुम रिएजेंट पर फोकस करो, किस रिएजेंट का क्या काम है अलग से कॉपी बना के लिख डालो, ठीक है। उसके बाद से तुम्हारा ये जो conversion है आसान हो जाएगा, तुमको सोचना ही नहीं क्या बनाना क्या नहीं बनाना है। और भी चीज़ें इसमें तुम अपने से रिलेट कर सकते हो, ठीक है। aldehyde वाला चैप्टर उठा लो और उसमें देख सकते हो तुम। तो I hope आपको कुछ तो आइडिया लगा होगा, ठीक है, मज़ा आया होगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए।